सब्सक्राइब करें Patidar kisan यूट्यूब चैनल को यूट्यूब पर ऐसे ही किसानी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि प्याज की फसल में थ्रिप्स का नियंत्रण किस प्रकार करें तथा साथ ही साथ प्याज में लगने वाले झुलसा रोग अथवा ब्लाइट को कैसे कंट्रोल करें। मात्र दो स्प्रे में आपके प्याज हरे भरे हो जाएंगे और दोनों बीमारियों से कंट्रोल भी मिल जाएगा। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि थ्रिप्स क्या होती हैं और कहां-कहां पर प्याज के पत्तों में छिपी रहती हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, प्याज की नई पत्तियों के पास में थ्रिप्स का अटैक हुआ है तथा पत्तों का रस थ्रिप्स के द्वारा चूसा जाता है, जिससे नई पत्ती का बढ़ना बंद हो जाता है या उसका विकास धीरे-धीरे हो पाता है। यह प्याज की मुख्य समस्या है। वहीं दूसरी ओर आप प्याज में झुलसा रोग अथवा प्याज की ब्लाइट को भी देख रहे हैं, जिसमें ऊपर की ओर प्याज में पत्तियां सूख रही हैं तथा नीचे की पत्तियां सूख कर ज़मीन पर गिर रही हैं, जिसमें प्याज का हरापन खत्म होता जाता है। इसके लिए मैं आपको मात्र दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन बताऊंगा, जिससे आप प्याज की फसल को हरा भरा रख सकते हैं। इन दवाइयों का स्प्रे आपको हर पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में करते रहना है। इसके लिए आपको सिजेंटा का polytrin, BASF का Cabrio Top तथा पीआई कंपनी का कीफन। इसमें थ्रिप्स के कंट्रोल के लिए हमने दो दवाइयों का यूज़ किया है, जिसमें सिजेंटा के polytrin में प्रोफेनोफास तथा साइफरमेथ्रिन तथा पीआई कंपनी के कीफन, जिसमें टोलफेनपायराइट पाया जाता है। दोनों दवाइयों का स्प्रे हमने क्रॉस कॉम्बिनेशन में बनाया है, जिससे कि थ्रिप्स को ख़त्म किया जा सके। इसके साथ में BASF का Cabrio Top मिलाना है, जो कि एक पावरफुल फंगिसाइड है। इसमें पायरोक्लोस्ट्रोबिन तथा मेटीराम पाया जाता है, जो सभी प्रकार की फंगस को ख़त्म करने की क्षमता रखता है। वहीं अब इनके डोज की बात करें तो आपको 15 लीटर वाले पंप में सिजेंटा कंपनी का polytrin 40 एम एल, पीआई कंपनी का कीफन 30 एम एल और BASF कंपनी का Cabrio Top 40 ग्राम के हिसाब से शाम की 4 बजे के बाद स्प्रे करना होता है, क्योंकि दिन में गर्मी का मौसम होने से तापमान काफ़ी बढ़ जाता है, जिससे हमें रिजल्ट थोड़े कम मिलते हैं। इसलिए शाम के समय में फसलों पर स्प्रे करें।
किसान भाइयों, अब मैं आपको बता दूं कि आप दूसरा स्प्रे कौन सा लें। तो इसके लिए आपको बायर कंपनी की लिसेंटा, जिसमें फिप्रोनिल 40 परसेंट तथा इमिडाक्लोप्रिड 40 परसेंट पाया जाता है, जो कि थ्रिप्स के कंट्रोल के लिए बहुत ही कारगर दवाई है। साथ में फंगस के कंट्रोल के लिए आपको बायर कंपनी का नेटिवो, जिसमें टेबुकोनाजोल तथा ट्रिफ्लोक्सिस्ट्रोबिन पाया जाता है, जो फंगस की सेल को ख़त्म करता है, जिससे उसकी बढ़वार रुक जाती है तथा फंगस अपने आप ख़त्म हो जाती है। आइए अब बात करते हैं नेटिवो और लिसेंटा के डोज की। तो आपको 15 लीटर वाले पंप में दोनों ही दवाई 10-10 ग्राम के हिसाब से स्प्रे करना होता है। किसान भाइयों, मेरे द्वारा बताए गए दोनों ही कॉम्बिनेशन थ्रिप्स तथा झुलसा रोग के लिए बेस्ट माने गए हैं तथा हमारे द्वारा उपयोग किए गए हैं। आप इन दोनों कॉम्बिनेशन का उपयोग कर आपकी प्याज की फसल को हरा भरा रख सकते हैं। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं आप सभी को हमारी वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसलिए हमारे वीडियो को लाइक तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।